Good morning friends, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। चलिए आज के the Hindu editorial vocabulary की शुरुआत करते हैं। आज की वोकैबुलरी का पहला वर्ड है इनफिल्ट्रेटिंग। इनफिल्ट्रेटिंग का मतलब होता है किसी भी जगह पे जहां हमें जाने की इजाज़त ना हो वहां अनावश्यक रूप से घुसपैठ करना, घुस जाना, इनफिल्ट्रेट करना, उसको बोला जाता है infiltrating. If people infiltrate a place or organization or infiltrate into it, they enter it secretly in order to spy on it or influence it. That is called infiltrating. अगला शब्द है डिमार्ची। डिमार्ची का मतलब होता है आपत्ति पत्र सौंपना। इसका यूज हुआ है एडिटोरियल में। अ, पाकिस्तानी, अ, जो राजदूत का कार्यालय है इंडिया में, उसको यहाँ पे आपत्ति पत्र सौंपा गया है। अभी जो जम्मू कश्मीर में एलओसी पर पाकिस्तान के द्वारा घुसपैठ की गई है, तो उस, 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 उस घुसपैठ का आपत्ति पत्र सौंपा है इंडिया ने पाकिस्तान के एम्बेसडर को। तो उस कंटेक्स्ट में यूज हुआ है word demarche. A move or step or manoeuvre in political or diplomatic affairs, that is called demarche. अगला शब्द है डिक्राइंग। डिक्राइंग यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी की कटु आलोचना करना, निंदा करना या किसी के ऊपर दोष लगाना, उसको बोला जाता है decrying. If someone decries an idea or action, they criticize it strongly. That is called decrying. अगला शब्द है डोजियर। डोजियर का मतलब होता है ऐसा, ऐसे, ऐसा कोई डॉक्यूमेंट जिसमें किसी व्यक्ति, कोई घटना हो या कोई विषय हो की विस्तृत जानकारी दी गई हो और ये एक देश दूसरे देश को सौंपता है, ऐसा कोई डॉक्यूमेंट, उस डॉक्यूमेंट को बोला जाता है dossier. A collection of papers containing detailed information about a person, an event or a subject. That is called dossier. अगला शब्द है असर्टिव। असर्टिव का मतलब होता है स्पष्ट और सुद-, सुदृढ़ तरीके से अपने जो विचार हैं, अपने जो व्यूज हैं, वो लोगों के सामने रखना, जिससे कि लोग उसे सुन सके और उसे आसानी से समझ सके, तो उसको बोला जाता है assertive. Expressing your opinion clearly and firmly so that people listen to you or do what, do what you want. That is called assertive. अगला शब्द है बुलवर्क। बुलवर्क का मतलब होता है किसी चीज से अपना बचाव करना, प्रोटेक्ट करना किसी चीज से अपने आप को, उसको बोला जाता है bulwark. A bulwark against something protects you against it. A bulwark of something protects it. That is called bulwark.
अगला शब्द है एक्सोडस। एक्सोडस का मतलब होता है लोगों का एक जगह से छोड़कर दूसरी जगह पर चले जाना, सामूहिक प्रस्थान करना लोगों का, बहुत बड़ी संख्या में लोगों का एक स्थान को छोड़कर चले जाना, उसको बोला जाता है exodus. A situation in which many people leave a place at the same time, that is called exodus. अगला शब्द है कॉन्फ्रंटिंग। कॉन्फ्रंटिंग का मतलब होता है किसी समस्या से या किसी व्यक्ति के साथ उलझना, उसका आमना सामना करना, उसका मुकाबला करना, डटकर मुकाबला करना, उसको बोला जाता है confronting. If you confronted with a problem, task और difficulty, you have to deal with it, that is called confronting. अगला शब्द है डिसाइसिव। डिसाइसिव का मतलब होता है ऐसा कोई डिसीजन जो बिल्कुल अंतिम हो, निर्णायक हो, बहुत लास्ट फैसला होना, अंतिम फैसला होना, उसको बोला जाता है decisive. If a fact, action और event is decisive, it makes certain a particular result, that is called decisive. और आज की vocabulary का अंतिम शब्द है जेनोसाइड। जेनोसाइड का मतलब होता है किसी विशेष जाति या धर्म के लोगों की सामूहिक हत्या करना, सामूहिक नरसंहार, उसको बोला जाएगा इंग्लिश में genocide. The murder of all the people of a particular race और religion, that is called genocide. तो ये आज की vocabulary का अंतिम शब्द था। यदि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, वीडियो से कुछ आपने सीखा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज की vocabulary में इतना ही। Thank you, thanks for watching.